तो आज हम लोग क्लास एड का वाव मैथू का एक्सराइज 1.4 को सॉल्ब करने वाले हैं ठीक है तो देखिए एक्सराइज 1.4 का कोसे नंबर 1 हमने सॉल्ब कर लिया था कोसे नंबर 2 हमारा क्या है कोसे नंबर 2 बोलता है 0 यह कौन सह प्रोपटी है यह हमारा जानते हैं कि यह हमारा कौन सह प्रोपटी यह theकल है यह नंबर 3 म häufना चाहिए तो इधर हमारा कौन सह नंबर है उधर भी होई तो 5 by 17 है कौन नमबर नहीं है यह नमबर नहीं है तो यह वाला नमबर हम लोग उधर रख देगे उज़ वाला नमबर हम लोग उधर रख़ देंगे 12 by में मैनस 15 ठीक है इसमें कारता जेरो इन्टो इन्टो मैनस 5 by 7 इकल चुछ इन्टो 0 फिर देखिए यह वाला नंबर उधर है कौन वाला नंबर नहीं है यह वाला इसे रख जेंगे माइनस 5 में 7 ठीक है माइनस 15 बैसे 17 इकल टू डास इकल टू 0 है ठीक है 4 by 7 into 1 by 2 plus 1 by 5 is equal to dash 1 by 2 plus dash into 1 by 5 इसे क्या है यह है यह हमारा distributive property है यह नंबर इसे multiply होता है फिर यह नंबर इसे multiply होता है यह नंबर इसे multiply होगा 4 by 7 into 1 by 2 multiply हो गया plus का साइधा plus देदिया प्रेय नम्पर इससे multiply होगा यानि कि 4 by 7 into 1 by 5 ठीक है D हो गया E क्या है रिखिए 32 by minus 34 into dash 32 by minus 34 यह हमारा क्या है additive identity नहीं multiplicative identity हम जानते है किसी भी नम्मर को अगर 1 से multiply करते हैं जानते हो ही आजाता है और 1 हमारा multiplicative identity होता है यह होगा है ठीक है अब देखिए 7 by 9 into 4 by 3 plus 5 by 6 7 by 9 into dash into 5 by 6 यह हमारा कॉंसे प्रोपर्टी है associative property है multiplication का यह दोरो को पॉले लिख दिया जाएगा फिर इसको बार्णू कर दियागा है 7 by 9 कौन नहीं है 4 by 3 4 by 3 हम नहीं लिख दिया ठीक है F G देखिए minus 97 by 99 है minus 97 by 99 है इसे कैसे solve करेंगे तो equal to 1 आ रहा है तो क्या करेंगे इसमें दिखिए अगर इसी नमबर को इसके reciprocal से यानि कि multiplicative identity से multiplicative inverse से multiply कर दे हमारा result जो आता है वो 1 आता है यानि कि अगर 99 by में minus 97 से multiply कर दे हमारा result क्या जागा 1 आ जागा यह था हमारा जी यह देख लेते है 7 by 9 into 2 by 5 minus 1 by 5 is equal to 7 by 9 यह दिखिए यह भी हमारा distributive property है लेकिन क्या क्या क्योपर subtraction क्योपर 7 by 9 क्या होगा इससे multiply हुआ होगा 7 by 9 into 2 by 5 minus to sign था minus आ गया हमारा 7 by 9 1 by 5 से multiply होगा 7 by 9 into किससे कौन बन गया 1 by 5 1 by 5 में 5 ठीक है यह था हमारा question number 2 तो अब देख लेते हमलो question number 3 को तो question number 3 है वो हमारा क्या है देखिए question number 3 बोलता multiply and express the result in the lowest form यानि कि इन्हें हमें multiply करना है और इन्हें lowest form के टम्में में लिखना है ठीक है तो कैसे लिखेंगे यह में हमारा 5 by 9 into minus 7 by 15 क्या करते हैं सबसे पहले जो है इसको लिखते है 5 by 9 into minus 7 by 15 देखिए जिससे यह करदेगा cross multiplication में में जानके है तो 5 से करदेगा 3 बार में अब देखिए यह हो गया 1 बार में minus 7 into 1 कि तो होता है अब यह करदेगा क्या नहीं यह हमारा यह करदेगा क्या नहीं यह हमारा क्या क्या लोस्ट फर्म में हो गया यह करेंगे तो 15 शिंच आ 19 स्रीक क्या में माइनस था इसने मान बार में बैक में ठीक है और इसकादेगा बिल्कुल कादेगा यहां हमनों क्यादा सकते थे यह करेंगे लिए कि समारा 40 क्वार्में तूसर से एफ प और मीद जानुक पॉर्म में है तो इचे कैसे करेंगे देखिया, पाल इसे तोड़ेंगे 5 तोड़ेंगे 35, 35, 1, 36, बाइ में 7 इंटो 3 बाइ में 9, ठीक है, 9 सेकर्ड जेगा 4 बार में, और 4 इंटो 3 जेगा 12 और बाइ में 7 यह हो गया, अब देखिया, अब देखिया, माइनस 4 बाइ में 3 इंटो, माइनस 5 बाइ में 16, इसको कैसे सल्फ तरहेंगे, माइनस 4 बाइ में 3 इंटो, माइनस 5 बाइ में 16, कटने माला है, 4 से 1 बार में, 4 से 4 बार में, और कहीं, नहीं, तो माइनस 5 समारे के आपके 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 प्लास, और 5 बाइन जा 5, 3, 4 जे कितनो यह था हमारा question number 3 तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में question number 4 के साथ अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो एक like कमेंट से जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और यदि हमारे आप मुझे वाट्सप करके आप हमारे ग्रूप से जोड़ सकते हैं 789 10 11 12 सबका एक सेपरेंट बैंच है अलग अलग ग्रूप है 789 10 के लिए English, Math, Science है और 11 12 के लिए Only Math है तो हमारे सांट्रोड के लिए बहुत बहुत थानेगे बाद मिलते हैं आपको लिए बड़ों थैंक्यू सो मुझे